नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews और मैं हूं आपके साथ दक्षा प्रिया। शुक्रवार को BSSC का एग्जाम था। इसी दौरान दो शिफ्ट में एग्जाम होना था। पहले शिफ्ट में ही BSSC का पेपर लीक हो गया और सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। अब इसकी जांच का जिम्मा जो है वो ईओयू ने उठाया था, लेकिन अब जो चीजें सामने आ रही है उसके मुताबिक जो पेपर लीक हुआ था वो motihari से लीक हुआ था। बिहार स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी कि BSSC paper leak मामले को आर्थिक अपराध इकाई ने काफी हद तक सुलझा लिया है। Motihari, सुपौल और patna में अब तक कई जगहों पर छापेमारी हो चुकी है। इस दरमियान कुल चार लोगों को ईओयू की टीम ने अलग-अलग जगहों से अपने कब्जे में ले लिया है, जिसमें दो सगे भाई है जबकि एक इन्विजिलेटर है। वहीं चौथा शख्स पकड़े गए दो सगे भाइयों का मददगार है। कहा यह जा रहा है कि BSSC paper leak कांड का सेंटर पॉइंट Motihari है। वहीं से शुक्रवार को पेपर लीक हुआ था। इस बात की पुष्टि ईओयू की जांच में हो चुकी है। वहीं Motihari के शांतिपुर इलाके में शांति निकेतन जुबली स्कूल है। इस स्कूल को BSSC के एग्जाम के लिए सेंटर बनाया गया था। इसी स्कूल से पेपर लीक हुआ था, ये कहा जा रहा है। दरअसल सुपौल का रहने वाला अजय इस एग्जाम का कैंडिडेट है। बड़ी चालाकी के साथ मोबाइल फोन लेकर ये एग्जामिनेशन सेंटर के अंदर गया, कैंपस के अंदर घूमा फिरा। जब क्वेश्चन पेपर इसके हाथ में आया तो बहुत ही सावधानी बरतते हुए इसने अपने मोबाइल से क्वेश्चन पेपर के हर पेज का फोटो खींचा और उसे किसी को भेज दिया। फिर एग्जाम खत्म होते ही इसने Motihari छोड़ दिया और सुपौल के लिए निकल गया। जब ईओयू की टीम जांच करते हुए Motihari पहुंची और स्कूल में लगे सीसीटीवी के फुटेज को खंगाला तो अजय की हरकतें दिख गई। वहीं इसकी हरकतें संदिग्ध दिखी। जब ईओयू की टीम ने पेपर लीक करने वाले अजय की पहचान की तो दूसरी टीम को इसके पीछे सुपौल भेज दिया गया। शुक्रवार की देर रात को जांच करते हुए टीम के हाथ कुछ और सबूत लगे, जिससे पता चला कि पेपर लीक करने में अजय अकेले नहीं है, इसका सगा भाई विजय भी इसका साथ दे रहा था। मिले सबूतों के आधार पर विजय को भी टीम ने अपने कब्जे में ले लिया है। इन दोनों के अलावा एक शख्स और जिसे टीम ने अपने कब्जे में ले लिया है, उससे भी पूछताछ की जा रही है। हालांकि इस शख्स का नाम अभी सामने नहीं आया है। deswanews में फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए हमारे साथ देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए। धन्यवाद।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।